अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। आज मैं आपको vitamin k2 के बारे में बताऊंगा। vitamin k2 का आपने नाम सुना होगा, यूट्यूब पे दो या तीन वीडियोस आपको उर्दू में इस पे देखने को मिलेंगी, जो कि इतनी डिटेल में नहीं है या फिर इतनी आसान ज़ुबान में नहीं है जिसे आप समझ सकें। बट आज की वीडियो के बाद आपके कॉन्सेप्ट vitamin k2 के बारे में काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएंगे। vitamin k2 को जानने से पहले आपको vitamin k को देखने की ज़रूरत है ताकि आपको अगली बात समझने में आसानी हो। देखिए, vitamin k एक फैट सोल्यूबल विटामिन है जो कि ब्लड क्लॉटिंग के लिए बेसिकली खून को जमने में मदद करता है और इसे मेडिकल टर्म में कोआगुलेंट विटामिन भी कहा जाता है। इसकी दो फॉर्म होती हैं, एक को vitamin K1 कहते हैं और एक को vitamin k2 कहते हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। vitamin K1 को अगर हम देखें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ब्लड क्लॉटिंग के लिए, वाउंड हीलिंग के लिए, आपकी बोन्स के लिए ज़रूरी है। और इसका जो सोर्स होता है वो प्लांट बेस्ड, जैसे आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, जैसे आप हरे पत्ते वाली सब्जियां लेते हो, आप पालक ले लेते हो, गोभी ले लेते हो, आप खीरे ले लेते हो, आप कोई वेजिटेबल ऑयल लेते हो, उन सब से इसकी जो ज़रूरत होती है वो पूरी हो जाती है। बेसिकली इसकी जो डेफिशिएंसी है वो बहुत ही रेयर होती है और जो इसकी रिक्वायरमेंट होती है वो पर केजी के हिसाब से होती है। वेट जैसे आपका अगर वज़न जो है वो 50 किलो के हैं तो आपकी जो डेली की रिक्वायरमेंट है वो 50 माइक्रोग्राम है। इसी तरह 70 केजी के हैं तो 70 माइक्रोग्राम है, 80 केजी के हैं तो 80 जो है वो माइक्रोग्राम डेली की। तो रिक्वायरमेंट इसकी बहुत कम होती है और ये डेफिशिएंसी भी बहुत रेयर होती है। दूसरी तरफ अगर हम देखें जो vitamin k2 है, इसकी डेफिशिएंसी मोस्टली लोगों में होती है। क्यों होती है? क्योंकि जिन लोगों में माल अब्जॉर्प्शन रहती है, जिन लोगों को जीआई प्रॉब्लम रहती है, जो लोग एंटीबायोटिक्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, एंटासिड लेते हैं, जिनको आईबीएस है, या फिर जो ब्लड थिनर पे होते हैं, जिनका डाइटरी सोर्स या डाइटरी पैटर्न इतना अच्छा नहीं है, उन लोगों में इसकी डेफिशिएंसी मोस्टली होती है। अब इसकी भी आगे दो टाइप है, सब टाइप है, जैसे mk4 और mk7। आपको मार्केट में जब आप vitamin k2 बोल के लेंगे तो आपको mk7 भी उस पर देखने को मिलेगा। तो ये एब्जॉर्ब अच्छे तरीके से होती है। इसकी और भी आगे बहुत सारी टाइप हैं, बट ये मेनली दो टाइप इसकी इस्तेमाल होती हैं और मार्केट में मोस्टली आपको mk7 मिलता है क्योंकि वो एब्जॉर्ब अच्छे तरीके से होता है। अब तक आपको शायद vitamin k2 के बारे में समझ नहीं आई होगी, बट अगला जो पॉइंट है उससे आपका कॉन्सेप्ट k2 के बारे में ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। जैसे जैसे आपकी उम्र ज़्यादा होती है तो दो चीज़ें होती हैं, एक जो है वो आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। और ये क्यों होता है? लैक ऑफ कैल्शियम की वजह से, कैल्शियम की कमी की वजह से। दूसरी चीज़ होती है कोरोनरी आर्टरी डिजीज़, या आपकी हार्ट की नालियों का तंग हो जाना, सुकड़ जाना या फिर सख्त हो जाना, उसके अंदर जो है वो कैल्सिफिकेशन होना या फिर उसके अंदर कैल्शियम का डिपॉजिट होना जिसे एथेरोस्क्लेरोसिस कहते हैं, और एट the end आपको हार्ट अटैक हो जाता है। और ये क्यों होता है? क्योंकि कैल्शियम की ज़्यादती। अब एक ही पेशेंट के अंदर कैल्शियम की कमी भी है और एक तरफ उसकी ज़्यादती भी है। ये क्यों है? क्योंकि वो कैल्शियम ले तो रहा है लेकिन कैल्शियम वहाँ पे पहुँच नहीं पा रहा जहाँ पे उसकी ज़रूरत है, और वो सॉफ्ट टिश्यूज़ के अंदर जाके डिपॉजिट हो रहा है। तो यहाँ पे आपको vitamin k2 की ज़रूरत होती है। vitamin k2 आपको कैल्सिफिकेशन से बचाता है, सॉफ्ट टिश्यू से कैल्शियम को निकालता है और उसको वहाँ पे भेजता है जहाँ पे आपके स्केलेटन में उसकी ज़रूरत होती है। I think कि आपको vitamin k2 के बारे में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपका यहाँ से क्लियर हो गया होगा। या फिर अगर इसे और सिंपल कर दें तो जो vitamin k2 होता है वो कैल्शियम को ये बताता है कि तुमने जाना कहाँ पे है बॉडी के अंदर। अब ये मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ, अदरवाइज़ ये एक प्रोटीन होता है जिसे एक्टिव करता है और ये सारे काम जो है वो वो करता है। अच्छा, इसके अलावा जो लोग विटामिन डी लेते हैं, विटामिन डी चूँकि कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए विटामिन डी ज़रूरी है, लेकिन उस कैल्शियम को वहाँ पे पहुँचाने के लिए vitamin k2 ज़रूरी है। सो आजकल जितने भी सप्लीमेंट आ रहे हैं, एक दो सवाल भी थे कि जी हमें विटामिन डी के साथ के टू लेना चाहिए, तो जी बिल्कुल आपको विटामिन डी के साथ आजकल जितने भी सप्लीमेंट मिलेंगे उसमें के टू भी होता है हंड्रेड माइक्रोग्राम के अंदर। आ, उसके ऊपर बेसिकली एम के सेवन लिखा होगा, तो वो vitamin k2 ही होता है। तो तीसरा जो फ़ायदा आ गया वो विटामिन डी वालों के लिए, यानी आपको कैल्सिफिकेशन से बचाते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस वालों के लिए अच्छा है, और इसके अलावा विटामिन डी लें तो उसके साथ भी आपको ये लेना चाहिए। अब अगर हम vitamin k2 के सोर्स की बात करें तो ये आपको एनिमल सोर्स से भी मिल जाता है, फर्मेंटेड जो फूड होते हैं उससे मिल जाता है। जो आप विटामिन के वन ले रहे होते हैं, आपके गट के जो बैक्टीरिया होते हैं उसको के टू में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर हम एनिमल सोर्स की बात करें तो आपने देसी मुर्गी रखी हुई है तो उसके चिकन में, उसके लिवर में, उसके अंडे जो होते हैं उसके अंदर जो एग योक होता है उसके अंदर vitamin k2 आपको मिल जाता है। इसी तरह जो ग्रास फीड एनिमल होते हैं, जैसे गांव वगैरह में आपने देखा होगा लोगों ने गायें पाली होती है, भैंसें पाली होती हैं जो कि घास वगैरह हरी भरी घास खाती हैं, तो उनके गोश्त के अंदर होता है, उनके लिवर के अंदर होता है। इसी तरह आपको देसी घी के अंदर, मक्खन के अंदर मिल जाता है। अगर फर्मेंटेड की मैं आपको बात बताऊं तो सबसे ज़्यादा जो जापान का अचार होता है, नेटो जिसे कहते हैं, या फिर फर्मेंटेड सोयाबीन, इसके ऊपर बहुत सारी वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिलेंगी, आप देख के वो घर में बना सकते हैं और खा सकते हैं। इसी तरह सोर क्राउट जो गोभी का अचार होता है, ये भी बनाना बहुत ईजी है, इसके ऊपर भी आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। तो ये इन चीज़ों में सबसे ज़्यादा होता है, स्पेशली जो नेटो फर्मेंटेड सोयाबीन होता है उसमें बहुत ज़्यादा होता है, तो ये आप ले सकते हैं। इसके सप्लीमेंट भी मिलते हैं vitamin k2 करके हंड्रेड माइक्रोग्राम में या एम के सेवन उस पर लिखा होगा, बट कोशिश करिए, ट्राई करिए कि इसे नेचुरल लें। दुआओं में याद रखिएगा। I hope कि आपकी समझ में आया होगा vitamin k2 के बारे में। अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, या फिर किसी चीज़ के ऊपर वीडियो देखनी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।